सरकार हमारे खेतों के तारबंदी करवा रही है, वो भी बिल्कुल फ्री में। किसान भाइयों, ये बात आपने भी सुनी होगी। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि ये सही है या गलत है। इसके साथ ही मैं बात करूंगा कि अगर हम हमारे खेतों में तारबंदी करते हैं तो सरकार हमें कितने रुपए की सहायता राशि यानी अनुदान देती है। इसके साथ ही मैं बात करूंगा कि अगर हम सरकार से तारबंदी पर अनुदान राशि यानी सहायता अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। ये जो तीनों सवाल है इनके बारे में आज मैं विस्तार से आपके साथ चर्चा करने वाला हूं। जानकारी देने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं है, बिल्कुल फ्री है। बगल में जो लाल कलर का बटन दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक करके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अब सुनिए काम की बात। सबसे पहले तो हम इस पॉइंट पर बात करते हैं कि सरकार हमारे खेतों में फ्री में तारबंदी करवा रही है क्या। तो किसान भाइयों, आपको मैं बताना चाहूँगा कि ऐसी कोई योजना नहीं है जिसमें सरकार द्वारा किसानों के खेतों में फ्री में तारबंदी करवाई जा रही हो। हाँ, अनुदान जरूर दे रही है। राजस्थान सरकार द्वारा किसानों को तारबंदी करने पर अनुदान दिया जा रहा है। अनुदान कितना दिया जा रहा है, कैसे दिया जा रहा है, इन पॉइंट्स पर भी अभी हम बात करेंगे। लेकिन किसानों के बीच में से जो सवाल निकल कर आ रहे हैं कि सरकार हमारे खेतों में फ्री में तारबंदी करवा रही है, ये सही है या गलत है, तो बिल्कुल गलत है। फ्री में तारबंदी नहीं करवा रही है सरकार, केवल एक अनुदान राशि यानी सहायता राशि उपलब्ध करवा रही है। तारबंदी की फ्री वाली बात सुनकर काफी किसानों ने ऑनलाइन आवेदन भी किए हैं। सभी किसान भाइयों से रिक्वेस्ट करूंगा कि तारबंदी की पत्रावली ऑनलाइन करने से पहले तारबंदी के जो दिशा निर्देश है, किस तरह से आपको तारबंदी करनी है और कितने रुपए गवर्नमेंट द्वारा दिए जाएंगे, तो ये जो सारे दिशा निर्देश है इनकी जानकारी प्राप्त करने के बाद ही आप ऑनलाइन आवेदन करें। अब हम हमारे दूसरे पॉइंट पर चलते हैं कि सरकार हमारे खेतों में फ्री में तारबंदी तो नहीं करवा रही, लेकिन अनुदान के कितने रुपए सरकार द्वारा दिए जा रहे हैं। तो किसान भाइयों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप लघु सीमांत किसान की श्रेणी में आते हैं, यानी छोटे किसान हैं, आप जमीन आपके कम है, लघु सीमांत की श्रेणी में अगर आप आते हैं तो आपको अधिकतम अड़तालीस हजार रुपये सब्सिडी के रूप में दिए जाते हैं। यानी कि 400 मीटर तक अगर आप तारबंदी करते हैं तो उसमें गवर्नमेंट द्वारा आपको अधिकतम अड़तालीस हजार रुपए की सब्सिडी दी जाती है। आप अगर सामान्य किसान हैं, आप लघु सीमांत किसान की श्रेणी में नहीं आते हैं, तो आपको 400 मीटर की तारबंदी करने पर आपको चालीस हजार रुपये दिए जाते हैं। अगर आप 400 मीटर की जो परिधि है उससे कम क्षेत्रफल में, कम दूरी में अगर आप तारबंदी करते हैं तो आपको प्रोरेटा बेसिस पर उस तारबंदी का अनुदान दिया जाता है। यानी जो उसकी नाप होती है उसके आधार पर आपको अनुदान दिया जाता है। लेकिन लघु सीमांत किसानों को अड़तालीस हजार रुपये और सामान्य किसानों को अधिकतम चालीस हजार रुपये की सहायता राशि सरकार द्वारा दी जाती है। अब हम बात करते हैं कि तारबंदी पर अनुदान कौन प्राप्त कर सकता है, यानी सरकार किनको अनुदान दे रही है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि तारबंदी की जो स्कीम है इसको दो भागों में बांटा गया है। एक आप इंडिविजुअल किसान यानी अकेले खुद आप तारबंदी कर सकते हैं और दूसरा है कि आप समूह में तारबंदी कर सकते हैं, यानी दो या दो से अधिक किसान मिलकर आपका जो खेत है उसमें तारबंदी कर सकते हैं। अगर आप इंडिविजुअल किसान है यानी एक किसान है और आप अपने खेत में तारबंदी करना चाहते हैं तो आपके कम से कम डेढ़ हेक्टेयर ज़मीन एक जगह होनी चाहिए। अगर डेढ़ हेक्टेयर ज़मीन आपके एक जगह है तो आप तारबंदी के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही अगर ग्रुप में अगर आप तारबंदी करवाना चाहते हैं, समूह में तारबंदी करवाना चाहते हैं, तो कम से कम दो किसानों का समूह होना चाहिए और उसमें कम से कम डेढ़ हेक्टेयर ज़मीन होनी चाहिए। अगर दो किसान है और आपके हिस्से में डेढ़ हेक्टेयर अगर मिनिमम ज़मीन है तो आप तारबंदी के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही आपको यह भी बता दूं कि 400 मीटर तक की तारबंदी पर गवर्नमेंट द्वारा आपको अनुदान दिया जाएगा। 400 मीटर के ऊपर का जो क्षेत्रफल है उसमें आपको खुद के खर्चे पर तारबंदी करनी पड़ेगी, उसमें गवर्नमेंट द्वारा अनुदान आपको नहीं दिया जाएगा। अब हमारा अगला सवाल ये आता है कि हमें तारबंदी पर अनुदान प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा। आपको ई मित्र के माध्यम से राज्य किसान पोर्टल पर तारबंदी के लिए ऑनलाइन आवेदन करना है। अगर आप इंडिविजुअल किसान यानी अकेले अगर आप तारबंदी करवाना चाहते हैं अपने खेत पर तो अकेले ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, और अगर आप समूह में तारबंदी करवाना चाहते हैं तो आप समूह में ऑनलाइन आवेदन ई मित्र के माध्यम से कर सकते हैं। ई मित्र पर आपको नवीनतम जमाबंदी यानी जो छः महीने से पुरानी नहीं हो, नवीनतम जमाबंदी लेके जानी है, जन Aadhaar card, Aadhaar card, bank passbook, इनके साथ में आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। और ऑनलाइन आवेदन करने के बाद में जो रिसिप्ट मिलती है उसको संभाल कर रखना है आपको। जब भी आपकी फाइल प्रायोरिटी में आएगी तो आपके पास में कृषि विभाग की तरफ से इंफॉर्मेशन आ जाएगी। तो किसान भाइयों, ये इन्फॉर्मेशन थी तारबंदी के बारे में बेसिक जानकारी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा कि किस तरह से आप तारबंदी करेंगे तो आपको सब्सिडी मिलेगी, क्योंकि काफ़ी सारे किसान भाई सब्सिडी से वंचित रह चुके हैं। गवर्नमेंट के नियमों के हिसाब से उन्होंने तारबंदी नहीं की, जिसके कारण वो अनुदान प्राप्त करने से वंचित रह गए हैं। तो अगला जो वीडियो आएगा उसमें मैं आपको पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा कि किस तरह से आप तारबंदी करेंगे तो आपको सब्सिडी मिलेगी। ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें कि गवर्नमेंट के नियमों के हिसाब से आपको तारबंदी करनी होगी, तभी आपको सब्सिडी दे होगी, अदरवाइज आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी। अभी तक के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।